एक बार की बात है, एक खूबसूरत गाउ में दो दोस्त रहते थे, अमरजीत और विशान. वो दोनों बच्पन से ही एक साथ थे, और हमेशा एक साथ खेलते थे. एक दिन खेलते हुए उन्होंने जंगल में एक गहरे गुफा के बारे में सुना. उन्हें पता चला कि उस गुफा में एक ऐसा जादूई खजाना छुपा है, जो हर हफ़ते अपनी जगह बदल लेता है. फिर क्या था, दोनों दोस्तों ने तै किया कि वो इस खजाने की खोज में जाएंगे. अगली सुबह, अमरजीत और विशाल ने अपने रास्ते की योजना बनाई. वो लोग रस्ते में कही खो न जाएं, इसलिए उन्होंने एक नक्षा भी बना लिया, और फिर वो तीनों दोस्त पक्का इरादा करके निकल गए कजाने की तालाश में. थोड़ी देर चलने के बाद विशाल को अचानक से बहुत तेज प्यास लग जाती है, थोड़ा ढूंदने पर उन्हें एक छोटा सा तालाब मिलता है, लेकिन जैसे ही वो लोग पानी पीने के लिए तालाब के पास जाते हैं, तो वो लोग देखते हैं कि पानी में सोने के छोटे छोटे कन है, ये देखके उन्हें यकीन हो जाता है कि वो लोग कजाने के बहुत पास है और इससे उनका आत्म विश्वाश भी बढ़ जाता है, वो लोग तालाब से पानी पीते हैं और अपना सफर जारी रखते हैं, काफी देर चलने के बाद वो दोनों जंगल के बीच में एक गुफा के बास पहुचते हैं, जो की देखने में बहुत भयानत लग रही थी, लेकिन फिर भी वो लोग हिम्मत करके गुफा के अंदर जाते हैं, काफी देर तक उस गुफा में ढूंधने के बाद भी उन्हें कुछ नहीं मिलता है, वो लोग ठक के हार मानने ही वाले होते हैं, कि तभी उनमें से एक दोस्त की नजर गुफा में पड़ी एक किताब पर पड़ती हैं, जो की देखने में बहुत पुरानी थी, जब वो उस किताब को खोल के देखते हैं, तो वो दोनों हैरान रह जाते हैं, दरसल वो किताब एक जादुगर की थी, उस क इतना पढ़ने के बाद किताब गायब हो गई, अब क्या था दोनों फिर से लग जाते हैं, गुफा के अलग-अलग हिस्से में कजाने को ढूंदने, लेकिन फिर भी उन्हें कुछ नहीं मिलता है, अचानक अमरजीत बोलता है, क्यों न हम गुफा के पीछे ढूंदे, उसके दोनों दोस्त गुफा के पीछे पहुचते हैं, जैसे ही वो लोग वहां पहुचते हैं, तो वो लोग हैरान रह जाते हैं, वहां पर एक बहुत ही सुन्दर बगीचा था, उस बगीचे में बहुत सारे सुन्दर-सुन्दर फूल और काफी पेड पौधे थे, उनमें से एक पेड़ पे एक सोने की माला लटकी हुई थी। उस माला को देखके एक दोस्त बोला, हो ना हो खजाना इसी पेड़ के निचे होना चाहिए। उसकी बात से बाकी दूसरा दोस्त भी सहमत था। फिर क्या था उन्होंने आफ देखाना ताफ वहाँ पर खोदना शुरू कर दिया थोड़ी देर खोदने के बाद उन्होंने देखा कि वहाँ सोने से भरा एक संदूक है। उस संदूक को देखने के बाद उनकी कुशी का ठिकाना नहीं था। आखिर उन्हें वो खजाना मिल ह गया जिसके लिए उन्होंने इतनी मेहंत की थी। वो दोनों खुश थे क्योंकि वे एक दूसरे के दोस्त थे और उनके बीच बनी ये दोस्ती अनमोल थी। और इसी तरह अमरजीत और विशाल ने उस खूबसूरत खजाने के साथ साथ अपने दिल की खुशी बाटी और खु तो हम किसी भी ख्वाब को पूरा कर सकते हैं। और सबसे महत्वपूल बात है कि दोस्तों की सच्ची दोस्ती पमेशा अनमोल होती है।